जग काम देव ने फेल कर्या हो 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 जग काम देव ने फेल कर्या तेरा हो के सपना सच जागा और न्यू केने लगी जब बड़े बड़े ना बचे बीर से फिर तू कैसे बचे जागा जग काम देव ने फेल कर्या तेरा हो के सपना सच जागा बड़े बड़े ना बचे बीर से फेल तू कैसे बचे जागा फेल तू कैसे बचे जागा अर्य सुनके तेरी बात ना थयो पेट बात का बर्या नहीं चमनरिसी गुरू रक्षपती ने क्या घरवासा कर्या नहीं क्या घरवासा कर्या नहीं तेरा दादा मझे नरिनाथ गुरू भी इन बातों में खर नहीं विश्वामित तर दरवासा ने बिना लोगाई सर्या नहीं तेरा दो दिन आगे दो दिन पाँछे दो दिन आगे दो दिन पाँछे आप ओई रोड़ा मझे जागा बड़े बड़े दो बच्चे मीर से फिर तू कैसे बच्च जागा फिर तू कैसे बच्च जागा हुँ ह् प्रोड़े दो ड्रोड़े वुँ हुँ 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 कहनी लगी कि इस दुनिया के अंदर एक से बढ़के एक तपस्य हुए है अरे ऐसे ऐसे लोग हुए हैं जिन हुने अठासी हजार वर्स तक तपस्या की लेकिन बाद में फिर भी कहीं न कहीं उन्हें आउरत की साहता की जरूरत पड़ गई और दूसरी कली के दौरा न्यू समझाने लगी कैसे बताया कर्या वर्स हजार पर्या वर्स हजार अठासी तप पर चाम का नाश हुया ना उद्य हालक बेबिना बीर रहना बरदास हुया ना ओ नारत ने लिया काम जीत कोई मतलब खास हुया ना मन महनी दुरी जीतन का यंतर पास हुया ना धेलू हुया या पास हुया थेलू हुया या पास हुया तेरे खरत अंदर जच जागा बड़े बड़े लाद मच बीर से फिर तू कैसे बच जागा, फिर तू कैसे बच जागा कहने लगी कि तू तो एक इंसान है, क्या देवी देवताओं ने घरवासी नहीं किये और तीसरी कली के दौरा कैसे समझाती है, क्या लुखा च्या देवा लगा समाधी संच बैठे के, लेगे खेच सास ने प्रह्मा विश्णू शिवजी भी तंग काम की करे प्यासने अर ग्रस्ती अंदर रमन करया पत लाग्यों खास खास में अत्रिस और जम दगनी बारा सरवेर व्यास में ना कहे कोई तू ब्रह्मा बन के आपके सश्थी रच जाता बढ़े बढ़े न बचे बीर से ये तू कैसे बच जाता ये तू कैसे बच जाता क्या बात है क्या बात भाई अभी अभी मंच्वेर कॉमेडी के बहुत बहतरीन कलाकार जो किसी परीचे के महताज नहीं आधनिया भाई मेहंदर सिंग जंडू जी जो हिसार से चलकर करके या पहुचे बार दोनों हाथ उढ़ा करके जोर दातली जंडू भाई के सम्मान जंडू भाई धर आ जाओ चैरे पर खुशी आजाती है हर चैरे पर मुष्कान आजाती है वह एक बार जोर दातली मेंदर सिंग जंडू जी के सम्मान भोजानी चाहिए बार बार धनिवाद करते हैं बहुत सुंदर रागनी चल रही थी लेकिन जैसे ही जंडू भाई आए तो वैसे ही आपका ध्यान कुछ लोगों का ध्यान उधर की तरफ चला गया जबकि रागनी जिस रागनी को मनोज चोधरी गारी है ये रागनी बहुत महत्पूर्ण रागनी है क्योंकि राजकुमारी सुंद्रादे पूर्ण मल से कहने लगी रहे तू बेसक अपने आप में बाबाजी बन रहा हो ले जब बड़े बड़े ना बचे बीर से फिर तू कैसे बच जागा और अभी सुना भी रही थी कि लगा समाधी संत बैठ गे तेरे जैसे मात्मा तेरे जैसे सादू संत बहुत देखे लगा समाधी संत बैठ गे लेगे खैच सासने ब्रहमा विश्णु सिव जी भी तंग काम की करे प्यास ने रस्ती अंदर रमन करया बतलादू खास खास ने अत्री रिशी और जम दगनी पारा सरवेद व्यास ने ना कहे कोई तू ब्रहमा बनके यो आप पो इस रश्टी रच जागा अरे जब बड़े बड़े ना बचे बीर से फिर दू कैसे बच जागा अगर पाद उठाने की पाम उठाने की जड़त नहीं है बस बीडी पीए जाओ आराम से घूट मारे जाओ कोई दिकत नहीं आईये कैसे बना हाँ और हमारे बहुत ही अजीज हमारे दादा जी आदने रहतास जी भीटे ड़ागाओं से जो हमारे बीच में आए हैं वो बहुत जगा जाके सारे कलाकारों का बहुत अच्छे से मान सम्मान करते हैं और सौर रुपे से खुश होकर हमारी टीम को उन्होंने सम्मानित किया दादा जी का बहुत बहुत धन्यवाद अर्य पेश चलीना घने विरह में पहा के नीर बैठिके प्रमचारी योगी सत्यासी खा के तीर बैठिके अर्य काम के आगे हार मान के तीर फकीर बैठिके लड़न सिंग राजबल कुछ खो के आखीर बैठिके अर्य काम की दारी मैं बिजडी हो काम की दारी मैं बिजडी हो मारी अचानक टच जागा बड़े बड़े ना बच बीचे फिर तू केसे बच जागा फिर तू केसे बच जागा जब काम देव ने हेल करया तेरा हो के सब ना सच जागा बड़े बड़े ना बच बीचे बीचे फिर तू केसे बच जागा फिर तू केसे बच जागा